महानगर पालिका के जन्म मृत्यु विभाग में करोड़ों रुपए का नया घोटाला उजागर किया गया है। साथ ही समिति के पूर्व अध्यक्ष विजय झलके ने इसके अलावा आरोप लगाया कि घोटाले में चार कर्मचारियों को निलंबित कर प्रशासन बड़े अधिकारियों को बचाने का प्रयास कर रहा है। गुरुवार को पत्र परिषद में पिंटू झलके द्वारा यह जानकारी दी गई है।
गुरुवार को पत्र परिषद आयोजित कर झलके ने ये आरोप लगाए। उन्होंने बताया कि मनपा को मुहैया कराई जाने वाली स्टेशनरी और प्रिंटिंग मटेरियल में सड़सठ लाख रुपए का घोटाला उजागर हो चुका है। कोविड काल से संपूर्ण व्यवस्था मनपा प्रशासन के नियंत्रण में है। इसी वजह से विभिन्न विभागों में घोटाले शुरू हैं। संबंधित कोई भी फ़ाइल मंजूरी के लिए स्थायी समिति के पास नहीं आई। झलके ने कहा कि तयशुदा चार से पाँच ठेकेदारों से ही सामग्री ली गई। स्टेशनरी घोटाला प्रकरण में वित्त और लेखा विभाग के लेखा अधिकारी राजेश मेश्राम, ऑडिटर अफवाक अहमद, एसवाई नागदीवे और मोहन पड़वंशी को निलंबित किया गया है। झलके ने कहा कि इनके अलावा बड़े अधिकारियों पर कार्रवाई होनी चाहिए। कोविड काल में राधा स्वामी सत्संग व्यास में 5000 बेड का कोविड अस्पताल तैयार किया गया। इसके लिए बेड, बेडशीट, पायदान, मग आदि सामग्री की खरीदी की गई। झलके ने कहा कि इसमें ठेकेदारों को दिए गए बिल के ज़रिए बड़ा घोटाला किया गया है। कोविड सेंटर में नाश्ता, भोजन, पीपी किट, सैनिटाइजर, मास्क, दवा आदि की खरीदी में भ्रष्टाचार का आरोप है। छह करोड़ रुपए के बिल स्थायी समिति के पास मंजूरी के लिए आए ही नहीं। कई जगह बैरिकेडिंग न होने के बावजूद बिल जोड़ा गया।
nagpur महानगरपालिकेमध्ये गेल्या दोन तीन दिवसापासून एका विषयावर पूर्ण शहरभर चर्चा सुरू आहे. विविध वृत्तपत्राच्या माध्यमातूनही या महानगरपालिकेत सामान्य प्रशासन विभागामध्ये जे स्टेशनरी खरेदीच्या संदर्भात एक घोटाळा झाला आहे आणि तो घोटाळा उघडकीस आल्यानंतर प्रशासनाने चार लोकांना निलंबित केलं. मात्र हे हा भ्रष्टाचार गेल्या अनेक दिवसापासून सुरू आहे. त्याची माहिती आज प्रशासनाला झाली असा एकंदरीत समज आहे. पण हा भ्रष्टाचार काही आजपासून सुरू नाही आणि एकाच विभागात नाही.
झलके ने कहा कि मनपा कार्यालय में कई अधिकारी कर्मचारी 20-20 साल से एक ही विभाग में कुंडली मारे बैठे हैं। इससे भ्रष्टाचार को प्रोत्साहन मिलता है। किसी को सहारा दिए बगैर दोषियों पर कार्रवाई की जानी चाहिए। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ क्षितिजा देशमुख, BCN news nagpur.